इसे जो रूलिंग पार्टी है वो जी जाती है फिर ऑपोजिशन पार्टी उसके उपर एक्विजिशन लगाती है कि EVM टेंपरिंग थी या EVM मैल पैंशन था तो इसके इस चीज़ को खतल करने के लिए EC को क्या एश्व इनिटी दो लोगों को देनी चाहिए वोटर्स को दे देश में आज की तारीख में कोई पार्टी ऐसी नहीं है जिसने ये ना कहा हो के EVM ठीक है और उसी पार्टी ने ये भी कहा है के EVM खराब है जहां मैं जीत गया तो EVM ठीक है पर दूसरे स्टेट में मैं हार गया तो EVM गलत है तो दोनों तरफ तो बात नहीं हो सकती है तो EV EVM जैसे हमारे हाँ जो EVM इस्तमाल होती है वो एक्चली दुनिया में अपनी तरह की एक ही है यहीं हमारे ही विदेश में साइंटिस्ट और टेक्नालिजिस्ट लोगों ने डिवलप की है, डिजाइन की है, बेनुफैक्चर होती है और सबसे खास बात है कि हर EVM एक इंडिपे इंटरनेट का रोल होता है, तो स्टेंड अलोन EVM को टैंपर करना ना सिरब बहुत मुश्किल है, मेरे हिसाब से तो हमारी EVM को टैंपर करना नामुम्किन है, और जो केस जिनके बारे में शोर मजा जाता है, वो होते हैं मैल फंक्शनिंग, यह मशीन ने ठीक से काम नहीं कि यह नहीं होते हैं कि किसी ने मशीन कुछ से गलत काम करवा लिया, तो मैल फंक्शनिंग EVM की होती है, और वो कोई बड़े यह नहीं के पचास परसंट EVM मैल फंक्शन कर रहे हैं को यह एक दो तीन परसंट होता है, विच इस आई तिंग एक्सेप्टबल, मैनिपलेशन EVM क मेरे हिसाब से नहीं हो सकता, लेकिन उसके बावजूद भी अब इलेक्शन कमिशन ने एक नया सिस्टम शुरू किया है, उसको करने है, वी वी पैट, वोटर, वेरिफाइबल, पेपर, और्डिट, ट्रेल, कि जब आप वोट करेंगे तो एक विंडो है, ही, फिर वो कटके डिबे में चली जाई है, तो उससे ये और भी जारा सैटिस एक्शन होता है, मैं ठीक है, जिसको मैंने वोट दिया, उसी को मिला है, अब उसको लेके आगे जगला ये शुरू हो गया, के वी वी पैट को काउंट करो, भाई अगर सारे वी वी पैट को बैलेट पेपर ही हो गया, उसमें तो तीन दिन लगते हैं काउंटिंग होने में, कभी कभी दस दिन लगते हैं, तो इलेक्शन कमिशन ने कहा है के हर कॉंस्टिट्वेंसी में एक इवी एम या एक परसेंट वी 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 एम का वी वी पैट से कन्फर्म किया जाएगा, कुछ लोग कर रहें, पचीस परसेंट का होना चाहिए, अब वो ठीक है, एक और पचीस के बीच में जितने मर्जी हो सकते हैं, कर लो, लेकिन पेपर बैलेट पे वापश जाने का तो कोई सवाल मेरे खाल में है ही नहीं, क्योंकि पेपर बैलेट में ये कहना के पेपर बैलेट मे वोटर को ये तसली होती थी कि जिस डिबे में मैंने डाला है उसी में गिरा है लेकिन पेपर बैलेट में तो भाया बूत कैप्सरिंग होती थी वोटरों को फार दिया जाता था डिबे चोरी हो जाते थे और फिर कहां से कहां डिबा चला रहा है रस्ते में उस पर डाका आता था बैलट पेपरवाली प्राप्लम पहले बूत कैप्सृरिंग होगती ती अब तो बूत कैप्सृरिंग हो हो नहीं सकती क्योंकि एक EVM साथ सेकंड तक साथ सेकंड पहले उसमें कोई दूसरा आजमी हाथ लगा ही नहीं सकता वरना आटोमेटिकली बंद हो जाती है सो EVM मेरे खाल में तो बिल्कुल सेफ है और वीवी पैट आने से और भी ठीक हो गई है लेकिन अब जो हाद आते हैं फिर वो शोर मताते हैं कि EVM खराब है वही पार्टी दूसरे स्ट्रेट में जीती है तो EVM ठीक है यह बड़ी अजीब सी बात है अजीब स्ट्रेट में जीती है